हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे कि पिछले वीडियो में जो हम लोगों ने ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल सीखा था कि ये क्या होता है और इसको कैसे फाइंड करते हैं, तो आज हम लोग इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे और exercise 2.2 को भी सॉल्व करेंगे। exercise सॉल्व करने से पहले ये दो तरह के क्वेश्चन है, इसको हम लोग समझते हैं कि कैसे इसको सॉल्व करते हैं। जैसे एक पहला क्वेश्चन है, ये एग्जाम्पल के NCERT के ही एग्जाम्पल के क्वेश्चन है। एग्जाम्पल थ्री के क्वेश्चन है कि check whether minus two and two are zeroes of the polynomial x plus two. यानी आपको चेक करना है कि माइनस टू और two zero of the polynomial x plus two की जीरो है या नहीं, ठीक है। तो ये हम लोगों को चेक करना है, एक ये तरीका, ये एक ये क्वेश्चन है। और दूसरा है कि find the zero of the polynomial p x equal to two x plus one, यानी आपको इस पॉलिनोमियल की जीरो निकालनी है, मतलब रूट निकालनी है, ठीक है। तो पहले हम लोग इसको देखते हैं। हम लोगों ने सीखा था वहां पे कि x की वैल्यू रखने पर हम लोगों को क्या लाना है, p x equal to zero. तो चेक जो भी वेरीफाई वाले क्वेश्चन होंगे या चेक वाले क्वेश्चन होंगे, वहां पे आपको ये जो वैल्यू दी दी हुई रहेगी, ये आपको वेरिएबल की वैल्यू गिवन है, ठीक है। यानी आपके क्वेश्चन में, आपके पॉलिनोमियल में जो भी वेरिएबल है उसकी वैल्यू ये गिवन है। आपको बस चेक करना है कि कौन सी वैल्यू पे जो आपको गिवन पॉलिनोमियल है वो जीरो हो जाती है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे कि मान लेते हैं कि x equal to, let x equal to minus two, ठीक है। तो पहले हम लोग इसको सॉल्व करेंगे कि कैसे आ, करते हैं। तो x equal to minus two, तो आपका जो px है equal to x plus two, ये आपका क्योंकि वेरिएबल आपका x में दिया हुआ है इसलिए मैंने x माना है, p x equal to x plus two. अब आपको यहाँ पुट करना है x इक्वल टू क्या माना है मैंने, माइनस टू, माइनस टू, तो यहाँ माइनस टू प्लस टू, यहाँ पे आपको वैल्यू क्या आ गई, जीरो, ठीक है। तो यानी x माइनस टू ये क्या हो गया इस इस पॉलिनोमियल के लिए, मतलब p x equal to x plus two के लिए जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल हो गया, ठीक है, क्योंकि इसके वैल्यू पे आपका p, p माइनस टू क्या आ गया, जीरो आ गया। अब हम लोग सेकेंड वैल्यू चेक करते हैं, x इक्वल टू टू, तो p two equal to two plus two, क्योंकि यहाँ पे आपका पी एक्स क्या है, x प्लस टू, तो x की जगह पे अगर आप टू पुट करोगे तो क्या आ जाएगा, टू प्लस टू यानी कि फोर, यानी यहाँ पे जीरो नहीं आ रहा। इसका मतलब x इक्वल टू टू जो है वो आपका जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल नहीं है, यानी minus two is a zero of polynomial p x equal to x plus two, but plus two is not, ठीक है। मतलब प्लस टू आपका ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो नहीं आया तो ये ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो आ गया है इसलिए ये एक ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल है। तो इस तरह के क्वेश्चन में, वेरीफाई वाले क्वेश्चन में या चेक करने वाले क्वेश्चन में आप बस जो भी वैल्यू आपको गिवन रहेगा वो आप वेरिएबल की वैल्यू मानोगे और जो पॉलिनोमियल में जहाँ भी वेरिएबल रहेगा वहाँ आप पुट करके देखोगे कि कौन से वैल्यू पे ज़ीरो आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन को आप इसी तरह सॉल्व करोगे। सेकेंड है find a zero of the polynomial p x equal to two x plus one. अब हम लोगों ने दूसरे तरीका भी सीखा था कि कैसे पॉलिनोमियल के हेल्प से, पॉलिनोमियल इक्वेशन के हेल्प से एक्स की वैल्यू फाइंड करते हैं। मतलब हम लोगों को यहाँ आने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको लेके चलना पड़ेगा, मतलब हम लोग को रिवर्स जाना है, मतलब हम लोगों को पॉलिनोमियल इक्वेशन लेके चलना है, यानी p x equal to zero. अब यहाँ पे पी एक्स आपका क्या है, टू एक्स, तो two x plus one equal to zero, ठीक है। तो इम्प्लाइज uh, दैट, ये इम्प्लाइज दैट का साइन है, टू एक्स ये आपका constant है तो constant पार्ट हम लोग इधर ले जाते हैं तो ये प्लस है, ये क्या हो जाएगा माइनस, ये भी constant ये भी constant, तो माइनस वन टू एक्स यानी x equal to minus two, क्योंकि टू यहाँ पे इंटू में है, इक्वल टू के इधर आएगा तो क्या बन जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो x की क्या वैल्यू आ रही है, माइनस वन बाई टू, यानी x की इस वैल्यू पे आपका पॉलिनोमियल क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। यानी ये क्या कहलाएगा आपका, root of the polynomial equation p x equal to two x plus one. इस पॉलिनोमियल के लिए आपका ये जीरो क्या हो जाएगा, minus one by two. Root बोलने का मतलब कि जीरो ही फाइंड कर रहे हैं हम लोग, एक्स की ही वैल्यू फाइंड कर रहे हैं जिसपे आपका ये ये पॉलिनोमियल जीरो हो जाए। अगर आपको चेक करना है तो आप इस तरह से कर सकते हो, p minus one by two equal to, अब जहां पे आपको एक्स दिख रहा है वहां पे आप क्या करोगे, एक्स की वैल्यू पुट करोगे, यानी into minus one by two plus one. अब ये कैंसिल हो गया, ठीक है, तो माइनस वन प्लस वन यानी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो आ रही है। यानी इस वैल्यू पे x की जो वैल्यू हम लोगों ने निकाली वहां पे आपको पी एक्स इक्वल टू क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, यानी यही क्या हो गया आपका जीरो ऑफ द पॉलिनोमियल, ठीक है। अब हम लोग exercise 2.2 देखेंगे, ठीक है। 2.2 में क्या है कि आपको पहली पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, question number one, find the value of polynomial 5x minus four x square plus three at x equal to zero, x equal to minus one, x equal to two. तो मैंने बताया है इससे पहले वाले वीडियोस में कि पी एक्स अगर आपको वैल्यू फाइंड करनी रहती है, जैसे आप अगर यहाँ पे पहले क्वेश्चन में लिख लेती हूँ पी एक्स इक्वल टू अब यहाँ पे आप देखो कि फाइव एक्स पहले लिखा हुआ है minus four x square plus three तो मैंने पहले ही बताया है कि पॉलिनोमियल जब भी आप लिखोगे तो डिक्रीजिंग ऑर्डर मतलब highest power to lowest lowest power लिखोगे। तो पहले हम लोग क्या लिखेंगे? Four x square plus five x plus three ठीक है? तो ये आपका अब इसके बाद आ, हम लोगों को क्या दिया हुआ है? X इक्वल टू क्या पुट करना है? ज़ीरो मैं एक क्वेश्चन करके बता रही हूँ। आपको x equal to zero put करना है मतलब p zero अब जहाँ जहाँ पे आपको x है वहाँ पे आप क्या करोगे? ज़ीरो पुट करोगे। Five into zero plus three यानी वैल्यू क्या आ रही है? Plus zero plus zero plus three यानी कि थ्री यानी p zero पे वैल्यू क्या आई? अब सेकेंड क्वेश्चन में क्या है कि p is equals to अब सेकेंड क्वेश्चन में क्या है कि आपको फाइंड करना है find p zero p one p two अब ये p zero p one और p जो टू दिया हुआ है, इसका मतलब क्या हो रहा है कि आप जो भी वेरिएबल आपको पॉलिनोमियल में मिलेगा, जैसे आप p y equal to y square minus y plus one तो वेरिएबल क्या है यहाँ पे? Y है। तो आप y इक्वल टू क्या पुट करोगे? ज़ीरो y इक्वल टू क्या पुट करोगे? वन y इक्वल टू क्या पुट करोगे? टू ठीक है? आगे यहाँ पे वेरिएबल देखो t है तो आप t equal to zero put करोगे, t equal to one put करोगे, t equal to two put करोगे। तो ये वेरिएबल की वैल्यू दी हुई है कि आपको यही वैल्यू अपने पॉलिनोमियल में पुट करके वैल्यू फाइंड करना है। तो ये क्वेश्चन नंबर वन की तरह ही है, आपको बस वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में verify whether the following are zeroes of polynomial indicated against him against them sorry तो यहाँ पे क्या है कि आपको वेरीफाई करना है तो जैसे अभी मैंने फर्स्ट क्वेश्चन बताया था चेक करने का, वहाँ पे भी आपको यही करना है। आपको p x equal to three x plus one ये पहला क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको पुट करना है x equal to minus one by three अब आपको यही वैल्यू को यहाँ पे पुट करके देखना है कि पी एक्स ज़ीरो आता है कि नहीं, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, x की जगह पे क्या पुट करेंगे, माइनस वन बाई थ्री। अब थ्री इंटू एक्स की जगह पे क्या पुट करना है, minus one by three plus one, तो ये हो गया, तो माइनस वन प्लस वन यानी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो। यानी ये वैल्यू क्या कहलाएगी, zero of polynomial polynomial p x equal to three x plus one, यानी इस पॉलिनोमियल के ये क्या हो गया, ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल. इसी तरह आप सारे क्वेश्चंस को पुट करके देख सकते हो, ठीक है, आ, कि ज़ीरो आ रहा है कि नहीं। अगर ज़ीरो नहीं आएगा तो वो ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल नहीं है, और अगर आ रहा है तो वो वैल्यू आपकी ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल हो जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है कि आपको यहाँ पे फाइंड करना है। Find the zero of the polynomial in each of the following cases. अब यहाँ पे इतने सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, इन सभी में आपको zero of the polynomial find करनी है। तो अगर मैं क्वेश्चन नंबर वन लूँ, जैसे p x equal to x plus five, तो मैंने बताया है इसको कैसे करते हैं। आपको क्या करना है कि आपको इक्वेट कर देना है ज़ीरो से पॉलिनोमियल को, और फिर यहाँ से आप x plus five equal to zero, x equal to, ये constant पार्ट है, इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस से माइनस फाइव, यानी x equal to minus five. अब यहाँ से x की वैल्यू फाइंड कर सकते हो जो उसकी पॉलिनोमियल की ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल होगा, मतलब रूट होगा, ठीक है। इसी तरह आप सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे, जैसे जो भी दिया हुआ है, और सॉल्व करके x की वैल्यू को फाइंड करोगे और वही आपका ज़ीरो ऑफ द पॉलिनोमियल हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहा आपका exercise 2.2 का सॉल्व। आपको अगर कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं उसे ज़रूर सॉल्व करूँगी। अगले वीडियो में हम लोग रिमाइंडर थ्योरम ये सब हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। So thank you.